नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं वृषभ लग्न के बारहों भाव में देवगुरु बृहस्पति का प्रभाव लेकर। कल हमारी बातचीत mesh lagan के बारहों भाव में देवगुरु के प्रभाव को लेकर के हुआ था। प्रिय दर्शकों, वृषभ लग्न में यह सर्वथा कारक नहीं है, क्योंकि वो अष्टमेश हो जाते हैं। अष्टम का भाव जो मृत्यु का घर है, शास्त्र कहता है कि अष्टम का स्वामी जाकर के बाकी के भावों से संबंध बनाए तो उस भाव के प्रभाव में कमी ले आएगा। लेकिन ज्योतिष शास्त्र यह भी कहता है कि देवगुरु केंद्र से संबंध बनाए तो सर्वाधिक श्रेष्ठतम फल देते हैं। अब सवाल यह उठता है कि हम पहले कौन माने, क्या ये नुकसान करेंगे या ये माने कि केंद्र और त्रिकोण से संपर्क करेंगे तो ये श्रेष्ठ लाभ देंगे, अथवा छठवें आठवें बारहवें में होकर के विपरीत योग बनाएंगे। हम किस बात को माने? और फिर देवगुरु सर्वाधिक शुभ ग्रह हैं, ये क्या नुकसान कर सकते हैं? क्योंकि अगर सवाल उठता है, जरा गौर करिए कि कोई ग्रह सर्वथा अकारक है जन्मकुंडली में, इसलिए मैं बार-बार कहता हूं कि कोई ग्रह मारक नहीं, भाव मारक होता है। उस भाव के अधिपति कहां बैठे हैं, किस भाव में बैठे हैं, किस परिस्थिति में बैठे हैं, ये बात तय करती है कि वो कैसा प्रभाव देंगे। एक दूसरा, जरा गौर करिए कि अगर वृषभ लग्न में हम गुरु को सर्वथा अकारक अथवा मारक कह दें तो क्या वृषभ लग्न के जातकों के पास आजीवन धन संचय नहीं होगा? क्या ऐसे जातकों के जीवन काल में संतान और vivah का सुख प्राप्त नहीं होगा? यह विचारणीय तथ्य है। और सबसे प्रारंभिक दौर में गुरु ज्ञान के कारक है, तो क्या ज्ञान की प्राप्ति उन्हें नहीं होगी? क्योंकि वो मारक हैं, और मारक हैं तो चूंकि वो जिन चीजों के कारक हैं उससे दूर कर देंगे। तो जवाब आएगा नहीं, ये गलत है। सत्य ये है कि अगर वो किसी श्रेष्ठ भाव से संबंध बना रहे हैं, जिस भाव में बैठे हैं उस भाव के अधिपति के साथ तात्कालिक मित्रता कर रहे हैं, तो निश्चय ही अकारक होने के चलते, अष्टमेश होने के चलते अपने महादशा इत्यादि में ये स्वास्थ्यजन्य समस्या उत्पन्न करेंगे। हो सकता है कि जातक को थोड़ा सा रोगी भी बना दें, पेटजन्य रोग भी दे दें, आंत की समस्या भी दे दें, पीलिया रोग भी दे दें, कुछ समस्याएं ये दे दें, लेकिन सर्वथा नुकसानदेह तो ये किसी लग्न में नहीं होते। तो आइए चलते हैं वृषभ लग्न के बारहों भाव में देवगुरु के प्रभाव को जानने के लिए। कार्यक्रम प्रारंभ करूं उससे पूर्व एक प्रश्न ले लेता हूं। यह प्रश्न है सुनीता मिरिकाप जी का। इन्होंने पूछा है कि सिंह लग्न में अगर लग्न में ही चंद्रमा और आठवें घर में गुरु होंगे अपनी राशि में, बिल्कुल आठवीं राशि में मीन, आठवें भाव में मीन राशि हो जाती है, तो इनका कहना है कि क्या यह दरिद्र योग बनेगा?
सुनीता जी, ये दरिद्र योग नहीं बनेगा। निश्चय ही गुरु और चंद्रमा का यहां संबंध छठवें आठवें का हो जाएगा, जिसे हम सकट योग कहते हैं। अब चंद्रमा पर अगर शुभ ग्रह गुरु की दृष्टि न हो तो निश्चय ही ये प्रभाव थोड़ा कमजोर प्रभाव कहा जाएगा। जातक को जीवन काल में निर्णय लेने में समस्या उत्पन्न होगी, लेकिन ये दरिद्र योग नहीं है। हां, ये जरूर कहा जाएगा कि जातक को निर्णय लेने में समस्या होगी, सही निर्णय लेने में दिक्कत हो, लेकिन अगर चंद्रमा पर शुक्र इत्यादि ग्रहों की दृष्टि हो तो उस कमी को बहुत हद तक पूरा किया जा सकता है। लेकिन गुरु की तो अपनी ही बात है, अगर वो चंद्रमा को देखें तो वैसा प्रभाव तो खैर कोई नहीं दे सकता। चलिए शुरू करते हैं वृषभ लग्न के बारहों भाव में देवगुरु का प्रभाव। आज कल दर्शकों ने मांग की कि आप वक्री को भी जोड़ लीजिए, चलिए उसे भी हम आज जोड़ लेंगे। याद करा दूं कि बातचीत में तात्कालिक मित्रता के बारे में बताऊंगा, लेकिन कैसे होती है ये नहीं बताऊंगा, कई बार बता चुका हूं, रट लिया है आप लोगों ने। बार अब आप लोगों को मुझे याद दिलाना है सम और विषम में ग्रहों की अवस्था। सो लगातार मैं किसी बात को लगातार इसीलिए बोलता रहता हूं कि आप लोग बार-बार सुनेंगे, बार-बार सुनेंगे तो आपको याद हो जाएगा। किताब में हर बात लिखी हुई है, किताब में ज्ञान का भंडार है, विशाल भंडार, लेकिन उसमें से जितना आपके ज्ञान दिमाग में बैठ जाए, जितना आपको याद हो जाए, वही ज्ञान आपका है। बाकी ग्रंथालय में तो ग्रंथ भरे पड़े रहते हैं। वृषभ लग्न, प्रिय दर्शकों, ये शुक्र की राशि है, मूल त्रिकोण राशि नहीं है, भूमि तत्व की राशि है, सम राशि है। अब यहां पर अगर आकर के बैठ जाते हैं अष्टमेश और लाभेश गुरु, तो ये क्या प्रभाव देंगे? सबसे पहले तो ये बता दूं कि अगर यहां पर वो बैठे हैं तो जब भी आपके जीवन काल में देवगुरु की महादशा आएगी, सबसे पहले वो इसका प्रभाव देंगे, इसके बाद ही इसका प्रभाव देंगे। इस बात का ख्याल रखना है कि यहां वो बैठे हैं तो 16 साल की महादशा में 8 साल अष्टम और 8 साल लाभ का फल देंगे। उसी क्रम में प्रत्यंतर में सूक्ष्मांतर प्राणांतर सब में आपको निकालना है कि अगर 2 दिन के लिए आए हैं तो एक दिन अष्टम का प्रभाव देंगे तो एक दिन लाभ का प्रभाव देंगे। देवगुरु लग्न में आकर के बैठ जाएं तो सबसे पहले तो लग्न में पूर्व दिशा में ये दिग्बली हो जाएंगे। अष्टमेश होकर के आकर के लग्न से संबंध बना रहे हैं, मित्र राशि में नहीं है, अपने नैसर्गिक शत्रु की राशि में बैठे हैं। अगर तात्कालिक मित्रता इनकी होती है तो समभावस्थ हो जाएंगे और समभावस्थ होने की अवस्था में बहुत हद तक परेशानियां कम होंगी, क्योंकि अष्टमेश जाकर के आपके व्यक्तित्व से संबंध बना रहा है। और यह बात हमेशा याद रखनी है कि अष्टम का अधिपति यानी जिस भाव के भी मालिक यहां से संबंध बनाएंगे उस भाव का प्रभाव आपके व्यक्तित्व में डाल देंगे। तो सीधी सी बात है, अष्टम भाव मृत्यु का घर है, आध्यात्म का घर है, कॉमन सेंस का घर है, आयु का भी घर है, गड़ा हुआ धन का घर है, इस भाव का मालिक आकर के लग्न में बैठा है और कष्ट का भी घर है, मृत्यु तुल्य कष्ट का विचार भी यहीं से होगा। तो उस भाव का मालिक आकर के लग्न में बैठा है तो गाहे बगाहे आपको परेशानियों में डालता रहेगा। लाभेश होकर के बैठे हैं तो लाभ के पीछे भी भागेंगे। अब वृषभ लग्न के जातक आप जानते हैं मेहनती स्वभाव के होते हैं, मेहनत करने वाले होते हैं, तो लग्नगत आकर के बैठ जाएं देवगुरु बृहस्पति तो निश्चय ही थोड़ी परेशानी करेंगे। लेकिन अगर समभावस्थ होकर के बैठे हों तो परेशानियां बहुत कम होंगी। कष्ट तो हो लेकिन फिर भी जातक का व्यक्तित्व बड़ा उम्दा होगा। जातक का व्यक्तित्व औरों को आकर्षित करने वाला होगा, औरों को अपनी तरफ खींचने वाला होगा। यहां यह बात बता दूं कि देवगुरु बृहस्पति किसी शुभ ग्रह जैसे चंद्रमा के साथ बैठ जाएं, मंगल इत्यादि के साथ बैठ जाएं या खुद शुक्र के साथ ही बैठ जाएं तो कैसा प्रभाव देंगे। शुक्र अगर साथ में हो जाए तब तो फिर तात्कालिक शत्रुता हो जाएगी, लेकिन एक प्रभाव आपको तब भी प्राप्त होगा और वो प्रभाव क्या है? वो प्रभाव है कि शुक्र लग्न में होने से ये बन जाएगा मालव्य योग, और मालव्य योग का लाभ आपको अवश्य ही प्राप्त होगा। और यहां पर एक बात बता दूं कि केंद्र में शुभ ग्रह श्रेष्ठ लाभ देते हैं, परंतु उनकी राशि केंद्र में नहीं होनी चाहिए। तो यहां देवगुरु केंद्र में होंगे तो निश्चय ही रिजल्ट अच्छा करेंगे। फिर से इस सूत्र में मैंने सारी बातें बता दी थी कि खुद की राशि में बैठा हो तो यह बात लागू नहीं होगा। तो यहां पर देवगुरु शुक्र की राशि में बैठ करके निश्चय ही श्रेष्ठ आपको परिणाम देंगे, लेकिन अगर तात्कालिक मित्रता में होते हैं तो ज्यादा बेहतर परिणाम इनका होगा। अंश याद रखिए, जीरो से लेकर के छह अंश तक हैं तो इसका मतलब है कि वो आपकी कुंडली में मृत अवस्था में है। छह से लेकर के बारह अंश तक हैं तो इसका मतलब है वो वृद्ध अवस्था में है। बारह से लेकर के अठारह अंश तक सर्वाधिक दोनों ही अवस्थाओं में सम और विषम दोनों राशियों में बारह से अठारह तक जब भी ग्रह होगा वो युवा अवस्था में ही होगा और वो सर्वाधिक श्रेष्ठ फल देने वाला होगा। ये बात रट लीजिए, चाहे वो लग्न चाहे वो राशि सम हो या विषम। अठारह से चौबीस तक कुमार और चौबीस से तीस तक बाल अवस्था में होंगे। आपको यह देख लेना है किस अवस्था में है। कुमार से लेकर के बाल अवस्था तक, कुमार से लेकर के माफ करिएगा वृद्धावस्था से लेकर के युवावस्था और साथ ही साथ कुमारावस्था तक। तो मैं यहां कहूंगा युवा से लेकर के कुमार तक, यानी कि बारह से लेकर के चौबीस तक ये अत्यंत श्रेष्ठ दें, फल देंगे। इनकी दृष्टि भी श्रेष्ठ लाभ देने वाली है। अब जरा गौर करिए, अगर यहां पर शुक्र गुरु आपकी कुंडली में वक्री होकर के बैठ जाते हैं तो वो किस प्रकार का प्रभाव देंगे? तो गुरु अगर लग्न में ही वक्री होकर के बैठ जाते हैं तो शत्रु राशि में है, अगर तात्कालिक शत्रुता में हो तो निसंदेह आपको ये श्रेष्ठ लाभ देंगे। अंश के आधार पर आपने रिजल्ट इनका जान लिया। यहां बैठे गुरु की पांचवी दृष्टि पड़ेगी बुध की राशि में, चूंकि ये इसके कारक हैं, ज्ञान और संतान के कारक हैं, अतः यहां पर उनकी दृष्टि आपके लिए फायदेमंद होगी। मित्र दृष्टि नहीं है पर फिर भी आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होगी। संतान से सुख अवश्य प्राप्त कराएंगे, ज्ञान का सुख जीवन काल में अवश्य देंगे, कोई संशय नहीं है। मित्र दृष्टि पड़ेगी इनकी कहां पर? तो कुंडली के सप्तम स्थान पर। सप्तम स्थान पर मित्र दृष्टि होने के कारण दाम्पत्य सुखद होगा, पत्नी का स्वभाव निश्चय ही उग्र, क्रोधी और चिड़चिड़ा होगा, लेकिन फिर भी दाम्पत्य जीवन को यह सुखद बना करके रखेंगे। व्यापारिक क्षेत्रों में श्रेष्ठ लाभ दिलाने वाले होंगे। और उनकी दृष्टि नीच की दृष्टि, किसी ने कल पूछा था कि इनकी दृष्टि नीच की कैसे होगी। देखा जाए तो वो जिस भाव को देख रहे हैं उस भाव में वो कैसा प्रभाव देते हैं, तो जिस भाव में वो जैसा प्रभाव देते हैं उसी तरह की दृष्टि भी उस पर डालेंगे। जरा गौर करिए, ग्रह कैसा है, यत्पिंडम तत्ब्रह्मांडम, यानी जैसा आप व्यवहार करते हैं अपने शत्रु को, या जहां पर आप जाने से बहुत खराब महसूस करते हो वहां पर देखेंगे कैसे, बड़ी खुशी से, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो बस ग्रह भी वैसी ही दृष्टि डालता है कि जहां वो उदासीन होता है, जहां वो श्रेष्ठ नहीं रहता, वहां रिजल्ट भी दृष्टि डाल करके श्रेष्ठ वो नहीं कर पाता। लेकिन गुरु यहां पर भी अति विशिष्ट कारक होते हैं। उस अवस्था में कहूंगा कि ऐसा बिल्कुल मत समझ लीजिएगा कि ये कमजोर हो। अगर आपकी कुंडली में कहीं यहीं पर शनि बैठे हुए पाए जाएं तब तो समझ लीजिए महाभाग्यवान योग बन जाएगा, क्योंकि भाग्येश भाग्य में और कहीं से भी guru ki drishti पड़ जाए तो ये महाभाग्यवान योग बन जाता है। फिर उस अवस्था में आपको यह नहीं समझना है कि उनकी नीच की दृष्टि है कि उच्च की दृष्टि, आपको यह लाभ अवश्य प्रदान करेंगे। आ जाइए कुंडली के धन भाव में। यहां पर आकर के अगर आपकी janmkundali में बैठे हैं देवगुरु बृहस्पति मिथुन राशि में, यहां भी आपको तात्कालिक मित्रता इनकी देखनी है। अगर तात्कालिक मित्रता में है तब कोई संशय नहीं, क्योंकि यहां पर बैठ करके अपने ही घर पर दृष्टि डालेंगे। यह विषम राशि है, याद रखना है, जीरो से लेकर के छह अंश तक बाल अवस्था में, ठीक विपरीत उल्टा चलेगा यहां पर। तो यहां पर बैठे हैं तो किस अंश पर बैठे हैं इसको देख लीजिए। वक्री होकर के बैठे हैं और तात्कालिक शत्रुता में है तब इनसे निश्चय ही श्रेष्ठ लाभ के लिए आप तैयार हो जाइए। पेट जनित रोग अवश्य देंगे, लेकिन रोग रिपु ऋण अगर ये समस्याएं जीवन काल में आएंगी तो इससे बचाव भी ये देवगुरु ही करेंगे। तात्कालिक शत्रुता में होने के कारण आपकी वाणी इतनी सत्य कई बार हो जाएगी कि लोग आपसे शत्रुता करना शुरू कर देंगे। कई बार आप इस तरह के स्वभाव वाले हो जाएंगे कि बहुत उच्छृंखल, साफ शब्दों में कहूं तो उच्छृंखलता आ जाएगी, कुछ भी बोल बैठेंगे और सामने वाला बुरा मान जाएगा। तो वाणी पर कंट्रोल रखने की आवश्यकता है। यहां पर बैठे देवगुरु निश्चय ही भावनाश करेंगे, इसका ख्याल रखना है। अगर ये किसी के साथ हैं, बुध के साथ ही हैं या किसी और ग्रह के साथ हैं तो भावनाश भूल जाइएगा, भावनाश नहीं होगा। लेकिन अगर अकेले हैं तो धन संचय जीवन काल में नहीं होने देंगे, धन की बर्बादी कराते रहेंगे। यहां पर उनकी दृष्टि पड़ रही है, मित्र दृष्टि तो है नहीं, तो कई बार आप ऋण में ही पैसे अपने बर्बाद कर देंगे। चूंकि वृषभ लग्न वाले जो लोग होते हैं बहुत हद तक सामाजिक भी होते हैं, बहुत हद तक, वैसे तो अपने काम से काम रखने वाले होते हैं, लेकिन बहुत हद तक सामाजिक भी होते हैं। तो कई बार बेवजह की बातों में फंस करके, कई बार औरों को दिलाने के चक्कर में, ऋण इत्यादि में दूसरों के पंगे में फंस करके अपना धन आप बर्बाद कर देंगे, धन संचय नहीं कर पाएंगे। तो आपको यहां देखना है कि गुरु किस स्थिति में है, अंश बल कितना है, वक्री हैं और शत्रुता में है तब तो निसंदेह आपको श्रेष्ठ लाभ देंगे, कोई संशय नहीं, यहां से उनका श्रेष्ठ लाभ ही आपको प्राप्त होगा। गुरु की पांचवी दृष्टि रोग रिपु ऋण भाव पर है।
सो जीवन काल में अगर ये समस्याएं आती हैं, डरने की आवश्यकता नहीं, फंसाएंगे भी तो निकालेंगे भी। अष्टम पर खुद के घर पर दृष्टि आयु की वृद्धि करने वाली होगी, आध्यात्म की वृद्धि कराने वाली होगी, और साथ ही साथ आयु तो ये लंबी कर ही देंगे, गड़ा धन वगैरह भी कई बार मिलता है। ऐसे लोगों को कहूंगा कि उच्च कोटि का मंत्र सिद्ध करें, जैसे गायत्री मंत्र, वेद मंत्र, ऐसे मंत्रों को वो सिद्ध कर सकते हैं, बहुत जल्दी ही उनको सफलता मिल जाएगी। यहां बैठे guru ki drishti कर्म भाव पर पड़ेगी, शनि के घर पर पड़ेगी, यहां पर वो कारकत्व को प्राप्त करते हैं। अतः कहूंगा कार्य क्षेत्र से संबंधित कोई नुकसान नहीं है। किस अवस्था में कह रहा हूं तो ये बात सारे आपको ध्यान रखना है कि अगर इनका अंशबल ज्यादा है, यानी कि कुंडली में बारह, छह अंश से लेकर के अठारह अंश तक हैं, तो इस अवस्था में आपको ये श्रेष्ठ लाभ दृष्टि से भी देंगे। और अगर तात्कालिक मित्रता में है तो लाभ इनका बढ़ चढ़ करके होगा, अगर तात्कालिक शत्रुता में है तो कष्ट, और अंश बल कम है तो इन भावों से संबंधित श्रेष्ठ प्रभाव आप नहीं ले पाएंगे। अब आ जाइए कुंडली में पराक्रम भाव में। अब अगर आपकी जन्मकुंडली में देवगुरु यहां पर आकर के बैठे हैं तो इसका मतलब है उच्च राशि में है, वक्री है तो निसंदेह लाभ नहीं देंगे, आपको उसका नुकसान झेलना पड़ेगा, क्योंकि उच्च के गुरु रिजल्ट ठीक नहीं दे पाते हैं। कई बार ऐसे जातकों को संतति तो होती है लेकिन संतान सुख नहीं मिल पाता। कई बार ऐसे जातकों को संतति सुख मिलने ही नहीं देते। शिक्षा में भी कई बार परेशानियां उत्पन्न होती हैं, दिक्कत आती हैं। हालांकि फिर भी उच्च राशि में है, वक्री हो गए हैं तो अलग बात, उच्च राशि में होने के कारण शिक्षा तो ले लेता है लेकिन अपनी शिक्षा से उसे श्रेष्ठ लाभ नहीं मिल पाता। अंश बल देख लेना है, समराशि है ये, तो इसका आपको ख्याल रखना है कि किस अंश पर है, किस अंश पर है। अगर वक्री नहीं है, वक्री को हटा दीजिए, वक्री नहीं है, उच्च राशि में बैठे हैं, पराक्रम भाव में बैठ करके भाग्य भाव पर दृष्टि पड़ेगी। और यहां पर बता दूं कि उच्च राशि में बैठ करके, पराक्रम में बैठ करके भाग्य भाव को देख रहे हैं, इस लग्न में सर्वथा कारक नहीं है पर फिर भी भाग्य भाव को देख रहे हैं और वहां पर वो अति विशिष्ट कारक हो जाते हैं और नवम के सर्वाधिक कारक यही हैं। अतः इस अवस्था में आपको भाग्य का संपूर्ण लाभ मिलेगा, अपने पराक्रम से मिलेगा। हाँ, कई बार जीवन काल में आलस्य की स्थिति उत्पन्न अवश्य आपके होगी, उससे बचिएगा। आलस्य से जितना बचेंगे उतना श्रेष्ठ लाभ आप ले पाएंगे देवगुरु बृहस्पति का। तो यहां पर बैठ करके, जैसा कि मैंने कहा, उनकी दृष्टि पड़ेगी कुंडली के भाग्य भाव पर, रिजल्ट वो अवश्य अच्छा देंगे। यहां पर बैठ करके अपनी पांचवी दृष्टि दाम्पत्य भाव पर और व्यापार भाव पर डालेंगे और यहां पर उनकी दृष्टि होने के कारण दाम्पत्य और व्यापार में कहीं कोई समस्या नहीं, कहीं कोई दिक्कत नहीं, श्रेष्ठ लाभ आपको मिलता रहेगा। फिर साथ ही साथ उनकी अपने ही घर पर दृष्टि, अब जरा गौर करिए, उच्च की राशि में बैठे हैं, दाम्पत्य को देख रहे हैं, भाग्य को देख रहे हैं और आय को देख रहे हैं, तो इससे संबंधित सारे सुख ये आपको प्रदान कर देंगे, कोई कमी नहीं होगी। अंश बल बलाबल के साथ हुआ तो रिजल्ट ज्यादा बेहतर आएगा, अंश बल कमजोर हुआ रिजल्ट कम आएगा, वक्री हुए रिजल्ट बहुत कमजोर आ जाएगा, रिजल्ट में परेशानी दिखाई पड़ेगी। उसका उपाय आगे चल करके आपको मैं बता देता हूं। अब इसके बाद आ जाइए कुंडली के सुख भाव में यहां पर आकर के अगर बैठे हैं देवगुरु बृहस्पति तो अष्टमेश होकर के जाकर के सिंह राशि में बैठे हैं। यहां बैठ करके उनकी दृष्टि पड़ेगी अष्टम स्थान पर, कर्म पर और बारहवें भाव पर। किस प्रकार का यहां पर फल देंगे? पुनः कहूंगा भावनाश वाली कोई बात नहीं। सुख भाव में बैठे हैं तो जहां जहां दृष्टि डालेंगे उस भाव से संबंधित प्रभाव में वृद्धि करेंगे। तो यहां वो वृद्धि करेंगे, यहां वो वृद्धि करेंगे और वहां भी वृद्धि करेंगे, यानी व्ययाधिक्य भी होगा, आयु की वृद्धि करेंगे और निश्चय ही कर्म में भी वृद्धि करेंगे। तो व्ययाधिक्य से आपको डरने की जरूरत नहीं है। यहां पर बैठे हैं तो जैसा मैंने कहा भावनाश वाली तो कोई बात नहीं, मित्र राशि में बैठे हैं और मित्र राशि में होकर के अगर गजकेसरी योग हो जाए, सूर्य का संबंध इनसे बन जाए, शिक्षक योग हो जाए, तो जातक को उच्च कोटि का बुद्धिमान और विद्वान बना देंगे। यहां पर बैठे गुरु से मैं श्रेष्ठ लाभ की अपेक्षा करता हूं, क्योंकि मां के घर में बैठे हैं, खुद के घर में बैठे हैं, भूमि भवन वाहन के सुख के घर में बैठे हैं, तो ये सारे सुख आपको जीवन काल में प्राप्त होता रहेगा। ऐसा जातक सरकारी नौकरी या व्यापार जिस क्षेत्र में भी जाए, ज्यादातर ऐसे लोग नौकरी में जाएं, अगर वो व्यापार में जाते हैं तो चूंकि मेहनती होंगे तो ये सारे सुख उनको प्राप्त होता रहेगा। अष्टम पर उनकी जो दृष्टि पड़ेगी तो आपकी आयु की वृद्धि करेंगे, लेकिन फिर भी कहूंगा कि पेट से सावधान रहिएगा, पेट जनित रोग कई बार दे देते हैं। यहां बैठे हैं और अगर मान लीजिए वक्री हो जाएं तब क्या होगा? तो वक्री होने की अवस्था में कष्ट देने लगेंगे, परेशानी होगी, धोखा, छल कपट, या आपके मित्र जो आपको मिलेंगे वो भी छल कपट करने के लिए ही होंगे। कुछ लोगों ने कहा था कि छल कपट का विचार यहां और यहां से करते हैं, मित्र ज्यादातर आपसे छल करेगा कौन? छल करेगा कौन? जिस पर आपको विश्वास हो। विश्वासघात कौन करता है? जिस पर आपको विश्वास हो। तो विश्वासघात अपनों पर, अब विश्वास अपनों पर या मित्र पर होता है और उन सबका विचार यहीं से होता है, इसीलिए यहीं से छल कपट का भी विचार किया जाता है। तो उनसे धोखा मिलने की संभावनाएं जीवन काल में बढ़ जाएंगी, छल कपट की स्थिति होगी। मां के साथ व्यवहार अच्छा रखिएगा, मां का सम्मान कीजिएगा तो आपको देवगुरु का श्रेष्ठ लाभ मिलेगा। विषम राशि है सिंह राशि, जीरो अंश से आपको याद रख लेना है कि जीरो अंश से छह अंश तक बाल अवस्था में रहेंगे, छह अंश से बारह अंश तक कुमार अवस्था में, बारह से अठारह तक युवा और साथ ही साथ अठारह से चौबीस तक वृद्ध अवस्था में, चौबीस से तीस तक मृत अवस्था में रहेंगे। आपको देख लेना है आपकी कुंडली में कितने अंश पर बैठे हैं। अगर अंश बल प्राप्त है तो दृष्टि का बल अवश्य प्राप्त होगा और उसका भी लाभ मिलेगा। अब जरा गौर करिए, व्यय भाव को देख रहे हैं तो क्या नुकसान करेंगे? तो जातक, ऐसा जातक खूब जमीन इत्यादि खरीदने में अपने पैसे बर्बाद करेगा, घर बनाने में, बड़ा घर बनाने में, सजाने में, अपने दिखावे पर भी ऐसा जातक खर्च करेगा और वो खर्च उसके होते रहेंगे। लेकिन चूंकि मंगल की राशि है यहां पर, तो कई बार ऐसे जातक दिखावे में ही, अपने बड़प्पन में ही कोर्ट कचहरी के चक्करों में भी फंस करके पैसे बर्बाद करने लगते हैं। हालांकि कोर्ट कचहरी का योग नहीं बनाता, लेकिन फिर भी इस तरह की स्थितियों में जातक के पैसे बर्बाद हो जाते हैं। तो जरा सावधान रहिएगा।
देवगुरु से यहां पर। अब यहां देवगुरु की स्थिति युति दृष्टि अष्टम पर भी पड़ रही है, तो अष्टम पर पढ़ करके आपको कोई नुकसान नहीं करेंगे। याद रखिएगा कि अष्टम पर पड़ रही दृष्टि तो कोई कष्ट, बिल्कुल कष्ट नहीं। आ जाइए कुंडली के पंचम भाव में, जैसा कि आप जानते हैं अति विशिष्ट कारक होते हैं। बुध अगर साथी हैं इनके तब तो तात्कालिक शत्रुता, अगल बगल है तो फिर उस अवस्था में तात्कालिक मित्रता। तात्कालिक मित्रता में है बुध से तब तो आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं, कोई कष्ट आपको नहीं होगा। संतान सुख, संतान से सुख अकेले नहीं होने चाहिए। अकेले होने की अवस्था में ये कष्ट दे देंगे, संतान के सुखों में भी, संतान से सुख में भी ये कष्ट उत्पन्न कर सकते हैं। तो आपको ये बात ध्यान में रखनी है कि ये तात्कालिक मित्रता में तो हो और साथ ही साथ आपकी कुंडली में अकेले न बैठे हुए हों, अकेले बैठने की अवस्था में भी कष्ट होने वाला है। अब यहां पर बैठे हैं तो अंश आपको याद रखना है, ये समराशि है। समराशि होने के कारण जीरो से देखना है, जीरो से छह तक मृत अवस्था में, छह से बारह तक वृद्ध अवस्था में, बारह से अठारह तक युवा अवस्था में, अठारह से चौबीस तक कुमार और इसके बाद चौबीस से तीस तक बाल अवस्था में। तो यहां पर बैठे हैं किस अंश में, युवा अवस्था में होंगे तो निश्चय इनकी दृष्टि जहां जहां इनकी दृष्टियां पड़ेंगी वहां से आपको श्रेष्ठ लाभ देखने को मिलेगा। यहां से भाग्य को, लाभ को और लग्न को देखेंगे तो इससे संबंधित प्रभाव में आपको रिजल्ट, अच्छा रिजल्ट ये करा देंगे। लेकिन अगर अंश बल कमजोर है तो दृष्टि का प्रभाव नहीं मिलेगा, लेकिन यहां बैठने का प्रभाव अवश्य आप ले लेंगे। अब यहां पर वक्री होकर के बैठ जाएं तो देखा जाए तो अति शत्रु बन जाते हैं। अगर माफ करिएगा, अगर तात्कालिक शत्रुता में शत्रुता कर लेते हैं तो उस अवस्था में रिजल्ट आप श्रेष्ठ लेंगे, रिजल्ट में कमजोरी नहीं होगी। लेकिन अगर तात्कालिक मित्रता रखते हैं तब प्रभाव थोड़ा कमजोर, थोड़ा कमजोर। मैं पुनः बता दूं कि कई बार वक्री ग्रह चूंकि रिजल्ट बहुत मजबूत करता है, जबरदस्त उसका प्रभाव हो जाता है। जब ग्रह वक्री हो तो उसका प्रभाव सर्वाधिक श्रेष्ठतम। मैंने जितनी भी कुंडलियों में वक्री ग्रह के रिजल्ट को देखा है, जितने भी पापक ग्रह जैसे शनि, ये वक्री होकर के नीच राशि में भी हो तो उनका रिजल्ट मुझे अच्छा मिलते दिखाई पड़ा। वक्री हैं तो ऐसे लोगों को ये श्रेष्ठ लाभ देते मैंने इनका देखा। गुरु सर्वाधिक शुभ ग्रह हैं, वक्र होने की अवस्था में ये रिजल्ट उस तरह का नहीं कर पाते जिस तरह की हमें अपेक्षा है, तो फिर संतान सुख, ज्ञान सुख इसमें कमी ले आ देते हैं। फिर उस अवस्था में भाग्य पर दृष्टि हो, लाभ पर और लग्न पर दृष्टि बल भी रिजल्ट देने वाला नहीं होगा। लेकिन अगर जैसा कि मैंने कहा इस कुंडली में यहां पर बैठे हैं आपके और तात्कालिक मित्रता में हैं तो उस अवस्था में आपको ये रिजल्ट देंगे। भाग्य से संबंधित रिजल्ट भी आप ले पाएंगे क्योंकि पंचम में अति विशिष्ट कारक हो जाते हैं। लाभ अपने ही घर को देख रहे हैं तो लाभ में कोई कमी नहीं, और लग्न पर दृष्टि है तो निश्चय ही आपके व्यक्तित्व में रिजल्ट आएगा। थोड़ा सावधान रहिएगा, ये संतान से थोड़ी सी वैमनस्यता उत्पन्न करा देते हैं, संतान से मतभेद होने लगता है या संतति को दूर करा देते हैं आपसे। कई बार संतान से मतभेद मैंने होते ज्यादा देखा है। आ जाइए कुंडली के रोग भाव में, यहां पर आकर के देवगुरु बृहस्पति बैठ जाएं तो ये किस प्रकार का लाभ करेंगे। तो यहां पर आकर के बैठे हैं तो निश्चय ही अष्टमेश होकर के आकर के बैठे हैं, शत्रु राशि में बैठे हैं, तो पहले तो विपरीत योग मान लीजिए। विपरीत योग का लाभ आपको अवश्य मिलेगा, लेकिन कब? जब करेंगे संघर्ष आप तब।
यहां बैठे हैं तो जरा स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा, क्योंकि पेट जन्य रोग अवश्य कराएंगे और पेट जन्य रोग को कराते कराते ही ये कई तरह के रोग आपके जीवन काल में भर देंगे। कई बार ये शुगर इत्यादि तक आपको ले जाएंगे। कई तरह की समस्याएं पेट जन्य रोग के साथ साथ, क्योंकि सारा रोग पेट से ही होता है, पेट खराब तो बाकी सब कुछ धीरे धीरे खराब, तो यहीं से वो रोग उत्पन्न करेंगे और शरीर में कई तरह के रोग भर देंगे। तो जरा आपको ध्यान रखना है अपने खान पान का, याद रखिएगा, मैंने कल भी बताया था, फिर दोहराता हूं। यहां और यहां बैठे हैं देवगुरु, तो संन्यस्त जीवन व्यतीत व्यतीत करिए, ऐसा जीवन व्यतीत करिए कि मैं औरों के लिए जी रहा हूं। सादा खाना और उच्च विचार आपका होना चाहिए, फिर देखिए कोई रोग नहीं, कोई परेशानी नहीं। तो यहां बैठे देवगुरु बृहस्पति से मैं श्रेष्ठ लाभ की अपेक्षा तो नहीं करूंगा, लेकिन एक बात कहूंगा कि अगर आपने संघर्ष किया, परिस्थितियां विपरीत हुई और उसके बावजूद आप संघर्ष करते रह गए, तो वो राजयोग उदय ले लेगा और आपको वो फिर सब कुछ प्रदान करा देंगे, इसमें कोई संशय नहीं है। यहां बैठ करके उनकी पांचवी दृष्टि कर्म स्थान पर, तो सीधी सी बात है विपरीत स्थिति में जातक संघर्ष करेगा, कर्म करेगा और कर्म करके आगे की तरफ बढ़ेगा। बारहवें भाव पर दृष्टि भी पड़ेगी, संघर्ष तो होगा, लेकिन उसी संघर्ष से, उसी कष्ट से एक नए व्यक्तित्व का जन्म हो जाता है और फिर फिर विपरीत राजयोग एक श्रेष्ठ राजयोग में तब्दील हो जाता है। फिर इनकी दृष्टि पड़ेगी धन भाव पर, सही निर्णय लेने वाले हैं आप। चंद्रमा की स्थिति अच्छी है तब तो फिर अपना धन नाश नहीं करेंगे, लेकिन चंद्रमा की स्थिति अच्छी नहीं है, अंश बल अवश्य देख लीजिएगा, ये विषम राशि है, विषम राशि में जीरो अंश से लेकर के छह अंश तक बाल अवस्था में रहेंगे। उससे आगे बढ़ने पर अंशों को अगर आप ध्यान रखें तो फिर छह अंश से बारह तक आपको याद रख, माफ करिएगा, छह से बारह तक की स्थिति में ये कुमार अवस्था में, बारह से अठारह तक युवावस्था में, उसी क्रम से आगे वृद्ध और मृत होंगे। तो यहां पर अगर बैठे हैं, अंश बल में बली हैं, तो इनकी दृष्टि हर जगह से आपको लाभ दे देगी। शत्रु राशि में है, यहां पर वक्री हो जाएं तो भी आप इनका श्रेष्ठ लाभ ले लेंगे। तब विपरीत का भले फल ना मिले, लेकिन आपको ये लाभ देंगे ही देंगे, शत्रु आपका नुकसान नहीं कर पाएगा। लेकिन अगर यहां पर वो बैठे हैं और तात्कालिक शत्रुता में है, तो एक राय नोट कर लीजिए, शत्रु मत बनाइएगा, शत्रुता से दूर भागिए। जितना ज्यादा आप अपने जीवन काल में शत्रुता से दूर रहेंगे उतना आपके लिए श्रेष्ठ रहने वाला है। आ जाइए कुंडली के सप्तम स्थान में। सप्तम स्थान में अगर देवगुरु बृहस्पति आकर के बैठ जाएं तो कैसा लाभ देंगे? ये दाम्पत्य का भाव है और यहां ये भाव नाश कर देते हैं। मित्र राशि में है, भाव नाश वाली बात तो मत समझिए, लेकिन जैसा कि मैंने कहा पत्नी का स्वभाव थोड़ा उग्र और क्रोधी अथवा पति का स्वभाव उग्र अथवा क्रोधी होगा। वैसे तो आप सामंजस्य वृत्ति प्रधान हैं, सामंजस्य करना आपको आता है, लेकिन अगर आपके अंदर भी उग्रता ने जन्म ले लिया है, अगर आप भी क्रोधी हैं, उसमें कमी लाइए और वो कमी दूर करने का काम देवगुरु यहां से बैठ करके लग्न को देख करके करेंगे, आपके व्यक्तित्व को शांत करेंगे, स्थिर करेंगे, गंभीर करेंगे।
इसको स्वीकार कर लीजिए, गंभीर होइए तो दाम्पत्य चलता चला जाएगा। क्योंकि अगर यहां समस्या तो आपके व्यापार में भी समस्या आएगी। अपने उग्र स्वभाव के कारण, अपने सही व्यवहार न कर पाने के कारण अपने व्यापार को भी आप कमजोर कर सकते हैं। वृश्चिक राशि कैसी राशि है तो आप जानते हैं सम राशि है। यहां जीरो से छह अंश तक मृत अवस्था में होते हैं और छह से बारह अंश तक वृद्ध अवस्था में। इसी क्रम से ऊपर चले जाइए, युवा, कुमार, बाल, तो आपको इसी क्रम से छह छह अंश आगे बढ़ना है। तो अंश बल देख लीजिए, अंश बल बली तो आपके व्यक्तित्व को बहुत जबरदस्त कर देंगे। वक्री हुए तो दाम्पत्य को कमजोर कराना तय है, दाम्पत्य जीवन को ये खराब अवश्य करेंगे। यहां से इनकी दृष्टि लाभ भाव पर अपने ही घर पर पड़ेगी। मंगल की राशि में है, मित्र राशि में है, किसी तरह से आपको कोई नुकसान वैसा नहीं, तो इनकी दृष्टि आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होने वाली है। लाभ जीवन काल में बना रहेगा, लाभ से संबंधित कमी होनी ही नहीं, ये न केन प्रकारेण आपका काम बनता रहेगा। व्यक्तित्व पर दृष्टि है तो जिससे भी आप जुड़ेंगे, जिससे आप बात करेंगे, वो व्यक्ति आपकी बात को मानेगा भी और आपके काम भी बनते चले जाएंगे। नहीं, अगर कोई काम आपका फंसा हुआ है तो मैं कहूंगा किसी और के जरिए नहीं, खुद सामने अपना फेस रखिए, आपके सारे काम बन जाएंगे। यहां पर पराक्रम पर उच्च दृष्टि है, उस अवस्था में देखा जाए पराक्रमी आपको बनाएंगे, मेहनती तो आप थे ही, पराक्रमी भी हो जाएंगे और इसका श्रेष्ठ लाभ ले पाएंगे। अष्टम में आ जाइए, स्वगृही देवगुरु निश्चय ही विपरीत योग बनाएंगे और आयु की वृद्धि कर देंगे। आयु स्वगृह में बैठे हैं, माफ करिएगा गुरु स्वगृह में बैठे हैं तो फायदा आपको मिलना ही मिलना है, नुकसान नहीं होने वाला है। आध्यात्मिक बनिए, धर्म से जुड़िए, धर्म से जुड़ करके ही श्रेष्ठ लाभ आपको मिलेगा। दृष्टि इनकी व्यय पर, साथ ही साथ पड़ेगी धन पर और साथ ही सुख पर। तो जरा गौर करिए, भगवान की शरण में रहेंगे, आध्यात्मिक रहेंगे तो व्यय भी होगा, तो अचल संपत्ति और धन को जोड़ने में, धन को बनाने में, अपने धन को अचल करने में होगा, और फिर तो आप भूमि भवन वाहन का सुख लेंगे ही लेंगे, इसमें कोई संशय नहीं। अगर आपकी कुंडली में यहां बैठे हैं गुरु तो अपनी कुंडली खोल करके देखिए, स्वगृही होने के बावजूद थोड़े से डाइजेशन में प्रॉब्लम आपको आ रही होगी। खान पान पर जरा ध्यान रखिएगा, संन्यस्त जीवन बिताइए, सादा खाना खाइए हमेशा। कई बार लोगों की शिकायत होती है कि एक सामान्य सा भोजन जो आम लोग करके बहुत खुश होते हैं, मैं वो भी कर लेता हूं तो कष्ट में चला जाता हूं। बिल्कुल एक ही बात आपको कहना चाहूंगा, जीवन को इतना सरल बना दीजिए, भोजन इतना सरल बना दीजिए कि आपको कोई कष्ट न रह जाए। तो यहां पर अगर बैठे हैं देवगुरु, डरने की कोई जरूरत नहीं, केवल और केवल ये लाभ करेंगे। विपरीत है तो भी लाभ करेंगे, व्यय भी आपका सही चीजों में ही जाने वाला है, क्योंकि अपने घर में बैठ करके वो बलाबल के साथ हैं, तो व्यय कभी गलत नहीं होने देंगे, धन भी संचय कराएंगे और भूमि भवन का भी सुख देंगे। वक्री हो जाते हैं अपने ही घर में, तब भी मैं समझता हूं कि रिजल्ट में थोड़ी कमी आ जाती है, रिजल्ट में थोड़ी कमी, लेकिन रिजल्ट फिर भी आपको प्राप्त होगा, ये सारे सुख आपको मिलेंगे। चूंकि ये विषम राशि है, अंश का ख्याल रखिएगा, जीरो से शुरू होगा छह तक बाल अवस्था में। आ जाइए भाग्य भाव में, नीच राशि में आकर के बैठेंगे गुरु यहां पर, तो भाग्य भाव में अगर बैठे हैं आकर के पांच अंश तक परमोच्च या नीच होते हैं, पांच अंश से ऊपर हैं तो ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है।
धर्म कर्म से जुड़ जाइए। यहां पर जितने भी लोगों की कुंडली में देवगुरु हैं, चाहे वो किसी भी लग्न के हों, किसी भी राशि में बैठे हों, मेरी एक बात याद रखिएगा, जितना अधिक करेंगे धर्म उतना तेजी से आपका विकास होगा। इस बात को कहीं नोट कर लीजिए, आजीवन का आपका सूत्र है ये। यहां बैठे हैं गुरु तो आपका जन्म ही धर्म करने के लिए हुआ है। धर्म से ही आप आए हैं, धर्म से ही आप बढ़ेंगे, धर्म के कारण ही आप जाने जाएंगे। तो धर्म को अपना हथियार बना लीजिए, धर्म को अपना मित्र बना लीजिए, धर्म को अपने साथ जोड़ लीजिए। अगर यहां बैठे हैं देवगुरु, चाहे किसी भी राशि में, तो 5 अंश से ऊपर है, समराशि है, सीधी सी बात है, 6 अंश तक तो ये मृत होंगे, 6 से ऊपर जाएं तो वृद्ध में भी। अब जरा एक बात और यहां पर रुक करके बता देता हूं कि देवगुरु बृहस्पति आम ग्रहों से अलग हैं। इनकी वृद्ध वाली दृष्टि भी आपको उतना कमजोर रिजल्ट नहीं करेगी जितना कि बाकी के ग्रह। ये वृद्ध दृष्टि भी आपको ज्ञान देने वाली होगी। हो सकता है वृद्ध दृष्टि के कारण आप बहुत मजबूती वाले काम करने वाले ना हो, लेकिन इनकी वृद्ध दृष्टि जैसे पराक्रम पर पड़ेगी, उच्च दृष्टि होगी। लेकिन अगर यहां पर मान लीजिए आपकी कुंडली में 6 से लेकर के और ये 12 अंश पर है, तो कैसी अवस्था में हो गए? वृद्ध अवस्था में। तो क्या लाभ देंगे? तो निश्चय ही आप बहुत पराक्रमी तो नहीं होंगे। फिर जातक दिमाग वाला बड़ा जबरदस्त होगा, चतुराई, बुद्धिमानी, ऐसे ऐसे तर्क निकाल लाएगा, ऐसी तरकीबें ढूंढ लाएगा, मेहनत की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो ये देवगुरु वृद्ध भी हुए तो रिजल्ट करेंगे आपको। तो अंश को आपको याद रख लेना है। वक्री हो जाते हैं, जबरदस्त लाभ करेंगे, संतान सुख, ज्ञान सुख, भाग्य का सुख, हर सुख प्रदान कर देंगे, उस सुख में कमी नहीं आने पाएगी। यहां बैठ करके इनकी दृष्टि लग्न पर पड़ेगी तो आपके व्यक्तित्व को इस कदर निखार देंगे कि आप चहुओर जहां भी जाएंगे, जिससे भी जुड़ेंगे, अपने से जोड़ लेंगे उसको। इनकी दृष्टि पड़ेगी पराक्रम पर, वो भी आपके लिए जबरदस्त लाभ, क्योंकि उच्च दृष्टि है तो पराक्रमी छोटे भाई बहनों का लाभ आपको मिलेगा, छोटे भाई बहनों को आपसे लाभ मिलेगा। नौकर चाकर से घिरे रहने वाले होंगे, यानी कि देख कह सकता हूं कि एक ऐसा व्यक्तित्व जो बड़ा जबरदस्त, चूंकि वृषभ लग्न के लोग वैसे भी मेहनती कदकाठ कदकाठी वाले होते हैं, मेहनती होते हैं, और guru ki drishti पड़ जाने से एक भव्यता भी आ जाएगी और लोगों का आकर्षण, आप ऐसे हो जाएंगे कि आकर्षित लोगों को कर पाएंगे, तो यह भी बहुत श्रेष्ठ हो जाएगा। दृष्टि यहां पंचम पर पड़ेगी तो वक्री हैं तब तो संतान सुख से लेकर के सब कुछ, नीच राशि में भी है तो यह सोचने की जरूरत नहीं कि नुकसान कर देंगे। अंश बल देख लीजिएगा, 5 अंश से ऊपर है तो बहुत श्रेष्ठ, कहीं कोई दिक्कत नहीं, आपको लाभ ही लाभ मिलने वाला है। आ जाइए कुंडली के दसम भाव में, कर्म स्थान में यहां पर कारक होते हैं, यहां भी ये अति विशिष्ट कारक थे, यहां भी ये कारक हैं। शनि के साथ अगर इनकी तात्कालिक मित्रता हो जाती है तो कार्य क्षेत्र में कहीं कोई समस्या नहीं, सरकार से, प्रशासन से, पिता से, हर क्षेत्र से आपको ये लाभ देंगे, भावनाश नहीं करते हैं यहां पर, सो कोई दिक्कत नहीं है, कोई कष्ट नहीं, कोई परेशानी नहीं।
तात्कालिक मित्रता में है लाभ ज्यादा मिलेगा, लेकिन तात्कालिक शत्रुता में है तब कहीं ना कहीं दिक्कत आपको आने लगेगी, तब कहीं ना कहीं समस्या आपको आने लगेगी। अब यहां पर बैठे हैं तो आप देखें दृष्टि कहां कहां डालेंगे, तो इनकी दृष्टि पड़ेगी धन भाव पर, सुख भाव पर और साथ ही साथ ऋण भाव पर। बड़ा अगर इन भावों का संबंध गुरु के साथ आप जोड़ करके देखें तो एक बड़ा जबरदस्त निकल करके आएगा। कर्म करेंगे, धन संचय होगा, भूमि भवन वाहन सुख होगा, शत्रु भी पराजित होकर के आपके चरणों में आ जाएंगे। या अगर ऋण लेकर के भी आप काम करते हैं, धन होगा, भूमि भवन वाहन का सुख होगा, यानी गुरु से आपको लाभ ही लाभ। यहां अगर तात्कालिक शत्रुता में होते हैं, दृष्टि बल कमजोर हो जाता है। कैसे? जब अंश इनका कमजोर हो, विषम राशि में है, जीरो से छह अंश तक बाल अवस्था में, उससे छह अंश तक आगे बढ़ेंगे कुमार अवस्था में, उससे छह अंश आगे युवा अवस्था में, तो दृष्टि बल कमजोर हुआ तो लाभ थोड़ा कम, लेकिन दृष्टि बल बलवान और अति मित्र, अगर मित्रता, क्योंकि ये शनि के साथ सम है, न शत्रु न मित्र, और तात्कालिक मित्रता में आ जाएंगे तो मित्र होंगे, तो रिजल्ट बहुत श्रेष्ठ करते हैं, रिजल्ट खराब नहीं करते हैं कर्म भाव में बैठ करके। वक्री होने की अवस्था में भी आप इनसे रिजल्ट में कमजोरी मत समझिए, जैसा कि मैंने कहा शनि को न शत्रु न मित्र मानते हैं तो ज्यादा नुकसान नहीं होने वाला है, कष्ट आपको नहीं मिलने वाला है। लाभ भाव में आ जाइए, यहां पर अगर आकर के बैठे हैं देवगुरु बृहस्पति, श्रेष्ठ है क्योंकि अपनी ही राशि में बैठे हैं और ग्यारहवें भाव में सभी ग्रह श्रेष्ठ फलदायी हो जाते हैं, तो यहां से बैठ करके पराक्रम उच्च दृष्टि डालेंगे, ज्ञान और संतान का संपूर्ण लाभ और दाम्पत्य को भी बचाने का काम करेंगे। यहां वक्री भी हो जाते हैं तब भी इनका रिजल्ट थोड़ा कमजोर जरूर हो, लेकिन अपने घर में है, अतः वृद्धि तो ये देंगे ही देंगे, लाभ में कमी नहीं आएगा। लेकिन भावनाश करते हैं, पर ध्यान रखिएगा अपने घर में है, भावनाश वाला सूत्र यहां मत जोड़ लीजिएगा, सो भावनाश नहीं होगा। यहां बैठ करके धन का लाभ आपको बना ही रहेगा आजीवन, ये न कि न प्रकार न बुरा पैसा मत कमाने का प्रयत्न करिएगा, लाभ सदैव अच्छा सही मार्ग से, सन मार्ग से ढूंढिएगा, आता रहेगा। तो पराक्रम भाव पर देखेंगे, भाई छोटे भाई बहनों को भी लाभ दिलाते रहेंगे, ज्ञान और संतान का सुख मिलता रहेगा। हालांकि यहां पर दृष्टि श्रेष्ठ नहीं कहेंगे, उस अवस्था में संतान से कई बार खिंचाव या संतान कई बार दूर जाएगी, फर्क नहीं पड़ता, सुख मिलेगा संतान का संपूर्ण। और दाम्पत्य को भी बचाने का काम करेंगे, व्यापार को भी बचाने का काम करेंगे। व्यय भाव में आ जाइए, व्यय भाव में आकर के बैठ जाएं देवगुरु बृहस्पति तो विपरीत योग में है, मित्र राशि में आकर के बैठे हैं। वक्री होने की अवस्था में रिजल्ट थोड़ा कमजोर होगा, थोड़ा कमजोर, लेकिन मैं फिर भी अपेक्षा रखता हूं कि ये रिजल्ट आपको देंगे। धर्म में व्यय करिएगा, धर्म से जुड़ करके काम करिएगा। मंगल की राशि है, अगर यहां पर कोई श्रेष्ठ लाभ सही इनके युति बन जाती है मंगल के साथ, गुरु के, चंद्रमा के साथ, तो योग भले थोड़ा सा कम लाभ दे लेकिन रिजल्ट देगा। विपरीत योग का आपको याद रखना है, संघर्ष करते रहिए, रिजल्ट मिलना ही मिलना है। यहां बैठे गुरु दृष्टि डालेंगे कहां पर, तो भूमि भवन वाहन के सुख पर, और ऐसी अवस्था में जातक को भूमि भवन वाहन का संपूर्ण लाभ जीवन काल में प्राप्त होता रहता है, इसमें कहीं कोई संशय नहीं, कहीं कोई कमी नहीं। यहां से बैठ करके वो ऋण और मृत्यु को भी देखेंगे, आयु की वृद्धि करेंगे, रोग रिपु ऋण आए भी तो जीवन काल में आपको, आपको उसका नुकसान नहीं झेलना होगा। प्रिय दर्शकों, हमने जाना वृषभ लग्न के बारहों भाव में देवगुरु के प्रभाव को, चूंकि यहां अष्टमेश और लाभेश भी होते हैं, तो एक बात तो तय कर देता हूं कि यहां पर वो अकारक है, लेकिन याद रखिए कि अगर अच्छी स्थिति में है, अंश बल उनके पास अच्छा है, तो आप उनके रिजल्ट को सर्वथा अपने पक्ष में समझिएगा, चाहे कोई आपको कितना भी कहे खराब रिजल्ट देंगे, मत मानिएगा। एक दूसरा, रत्न पहनने से बचिए, इनका रत्न धारण मत करिए, आराधना करिए। देवगुरु बृहस्पति को बलवान बनाने के लिए घर के करीब देवालय में जाइए, गोब्राह्मण की सेवा करिए। और तो और, जैसा कि मैंने बताया था, इनके बीज मंत्र का जप किसी गुरुमुख से सुन करके, कल किसी ने पूछा कि आप ही बता दीजिए, बिल्कुल ये तो सरल है कि मैं यहां से बता दूं, लेकिन मैं बार-बार कहता हूं कि कोई करता हो न भी करता हो, कोई देवता की सेवा करता हो, उनके पास जाकर के उनके मुख से सुनना, उनसे सुन करके ग्रहण करना ज्यादा आपको लाभ मिलेगा। तो मैं ये चाहता चाहूं तो मैं दो मिनट में आपको बोलूं, आप करिए। यूट्यूब एक माध्यम है, बड़ा सरल माध्यम है, श्रेष्ठ माध्यम नहीं है। श्रेष्ठ माध्यम बिल्कुल नहीं है। श्रेष्ठ माध्यम तब है जब उनके सन्मुख जाइए, उनके मुख से सुनिए और वो फिर कह दे कि करो तो करिए, फिर देखिए रिजल्ट। आप थोड़ा सा जपेंगे, रिजल्ट इतना मिलेगा। इतना ही कर लेना है। तो रत्न से मैंने आपको इनके मना किया, लाभ इनका आप सर्वश्रेष्ठ ले सकते हैं। किसी के को स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी आ रही है, वक्री होने की अवस्था में कष्ट दे रहे हैं, तो भी कहूंगा कि आप इनके मंत्र का जप करिएगा, चाहे वो वैदिक हो या पौराणिक मंत्र। पौराणिक मंत्र जप लीजिए, अगर आपको बीज मंत्र में दिक्कत आता हो पौराणिक मंत्र जप लीजिए, उससे भी आपको लाभ मिल जाएगा। और मंदिर में जा, जाना बहुत ही अनिवार्य है अगर आपकी कुंडली में देवगुरु बृहस्पति वक्री हैं। कई लोग कहेंगे कि गुरु यहां पर बैठे हैं तो मंदिर मत बनवाइएगा, मंदिर मत जाइएगा। कम से कम ऐसी गलत बातों से बचिए। कल किसी ने कमेंट करके वहां पर मेरे वॉल पर लिखा था कि आप लोगों के लिए कि ये सब बहुत कठिन है, इतना सरल नहीं है। ये लोग जो कर रहे हैं, मेरे लिए ही कहा गया था कि पैसा कमाने के लिए कर रहे हैं, तो हो सकता है उन्होंने ठीक कहा होगा, गलत तो कहा नहीं है। बिल्कुल मैं पैसा कमाने के लिए प्रयत्न तो कर ही रहा हूं। तो उनके लिए मैंने उनको कोई जवाब नहीं दिया, यहां से देता हूं, क्योंकि मैं छुप के जवाब नहीं, यहां से बैठ के बोलना जानता हूं, डरता किससे हूं। तो सीधी सी बात है, मैंने इसको सरल तो अवश्य कर दिया है, और जो लोग देख रहे हैं वो जान रहे हैं कि ज्योतिष सरल हो गया है। प्रिय दर्शकों, एक बात याद रखिएगा, यह विषय बहुत सरल है। सुलग उनकी रही है, टेंशन उनको हो रहा है जिनको इससे लूटना था, उनको डर था, और जिन्होंने ये लिखा था वो शायद ऐसे ही किसी जाति से आते हैं जिनको लूटना हो, तो डर उनको है, आपको नहीं। यह बहुत सरल विद्या है, ऋषियों की विद्या है और सबके लिए है। सो दिमाग में मत लाइएगा कि बहुत कठिन है। उन्होंने लिखा यह बहुत कठिन है, सामान्य बातें बता करके, ये ऐसा कुछ होता नहीं, किताबी बातें हैं। मैं बार बार कहता हूं, निश्चय ही ये किताबी बातें हैं, बस किताबी बातें रट तो लो, जरूरत नहीं पड़ेगी शोध की, क्योंकि हमारे ऋषियों ने इतना शोध कर दिया है कि अगर उसे जान लें, उसे ही मात्र जान लें, तो हमारा शोध पूर्ण हो जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। सवाल नहीं पूछ रहा हूं आजकल, क्योंकि वैसे ही वीडियो लंबा हो रहा है। कल पुनः हाजिर होऊंगा आप सबके सम्मुख, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार।